प्रिय सखी, गुरुदेव भगवान के चरणों में कोटि कोटि नमन। गुरुदेव भगवान, इस शरीर से काम वासना खत्म हो गई है। पति को काम वासना बहुत है, क्या करूँ? मार्गदर्शन करें।
पति के अनुकूल चलना चाहिए। जब दो पाणी ग्रहण करते हैं, पति और पत्नी तो एक दूसरे को सहयोग करके मित्र भाव से चलाना चाहिए। हमें अपनी रुचि दूसरे पर नहीं थोपनी चाहिए, बात ध्यान रखना चाहिए। हम दोनों एक मार्ग के साथी हैं तो हमको चाहिए कि हमें अपनी रुचि उसके अनुकूल करनी चाहिए, उसको चाहिए कि हम अपनी रुचि को एक दूसरे के अनुकूल कर ले। अगर आपकी रुचि नहीं है तो पति को मनाइए और अपनी रुचि में उसको अनुकूल कीजिए। अगर वो अनुकूल नहीं होता तो आप कोशिश कीजिए कि आपकी वृत्ति के कारण कहीं वो व्यभिचार में ना उतर जाए, गंदे मार्ग में न जाए, उसका साथ दो, आप उसके साथी हो। आपका ब्रह्मचर्य उतना मान नहीं होगा जितना पति की आराधना महान होगी। पति को एक मित्र है, मान लो हम कह रहे हो वो पति परमेश्वर होता है, ऐसा मत मानिए। तो एक मित्र है, हम दोनों मिलकर के संसार मार्ग में चलना, तो हमारी रुचि ही पूरी थोड़ी होती है, दोनों की रुचि मिलनी चाहिए। अगर दोनों रुचि, दोनों ब्रह्मचारी रहो, अगर एक की रुचि नहीं तो दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए कि कहीं वो लड़खड़ा के गिर न जाए, उसका मार्ग न भ्रष्ट हो जाए। हम ये देखते हैं कि चार दिन बाद पति पत्नी ऐसे तलाक, ये क्या है, है क्या? सिर्फ अपनी रुचि का पोषण नहीं होना चाहिए। अगर हम दो मिलते हैं, दोनों मित्र बनते हैं, तो एक दूसरे की रुचि का आदर करें, एक दूसरे की रुचि का सहयोग करें, तभी तो जीवन यात्रा चलेगी, नहीं तो कब ऐसे नहीं चलेगा। आप ब्रह्मचारी बन के बैठो और वो व्यभिचार में प्रवृत्त हो जाए तो आपने पाणी ग्रहण किया था, ये आपकी मित्रता नहीं सही रही। हाँ, वो बहुत ही व्यभिचारी है, अन्य अन्य अन्य, तो फिर अपने को अलग कर लेना चाहिए। अगर वो एक पत्नी व्रत है तो हमें उसका सहयोग करना चाहिए, उसमें ब्रह्मचर्य की तरफ वृत्ति न रखकर अपने पति की अनुकूलता की तरफ वृत्ति रखनी चाहिए।